और बच चलो कैसे हो चलो चलते कुछ नया सकरने बच्चों हमें बहुत सारे कलर, जैल कलर काफी जगा यूज होते हैं ऐसे में हम बहुत सारे पैसे खर्च करते हैं क्योंकि हमें सारे कलर को लेकर एक साथ आना पड़ता है और थोड़े टाइम बाद उन कलर का यूज नहीं होता या सूख जाते हैं तब हम परिशान होते हैं ऐसा नहों तो आज मैं आपको घर की चीजों से एक DIY तयार करवाऊंगी जिससे आप काफी सारे कलर बना सकते हैं और जो आपको मन करें जितना आपका मन करें उतना ही बनाएए बाकी आपको ज़्यादा परिशान होने की जरत नहीं है देखिए ये कलर बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है चुकंदर चुकंदर को मैंने चील के बारी कट कर लिया है और से मिक्सी के जार में डाल दिया है थोड़ा सा पानी डाल कर इसका मैं एक पेस्ट बना लेती हूँ ये देखिए इस पेस्ट को मैं इस तरीके से चान लेती हूँ एक बड़िया सा red color, dark maroon color मेरे पास तैयार हो गया अब जो ये pulp है ना इस pulp को भी आप fakie मत इसी से ही आप आटा गून सकते हैं बच्चों को एक बड़िया से पूरी या परांठे में डाल के यूज करके दे सकते हैं अब ये जो red color का बड़िया पानी है उसे हम अलग रखते हैं अब हम लेते हैं पालक पालक जो ताजी बड़िया मिलती है उसे wash कर लीजे डंडियां तोड़ लीजे और उसे एक mixi के jar में डाल दीजे उसमें भी थोड़ा पानी डाल कर उसे grind कर लीजे और कोशिश करें अगर गर्मी हो तो थोड़े आइस cubes डालिए जिसकी वज़ा से एक green का green color आपको मिलेगा इसे भी आप इसी तरीके से चान लीजे और इस puri को आप काम में ले लीजे किसी आटे में या सबजी में डाल कर आज चार से पांच color ऐसे बढ़िया बना कर आपको बताऊंगी कि आप अराम से उसे घर में बना सकते हैं जरूरी नहीं आपको इतने सारे color एक साथ बनाने या ज़्यादा quantity में बनाने आप जरा जरा सी quantity में भी इसे बना सकते हैं जब आपके पास जो चीज अवेलेबिल हो अब लीजी आप पता गोबी ये purple color की पता गोबी कई बार हमें मिल जाती है और हम खरीद भी लेते हैं उसमें से कुछ पते आप ले लीजी जिसे आप पानी डाल कर ग्राइन कर लीजी ये इनका natural जो color कुदरत ने दिया है उनी से हम बनाएंगे बढ़िया DIY homemade gel color ये purple color का जो color हमारे पास आगया इससे बहुत सारे काम होने वाले हैं तो इस तरीके से पता गोबी का भी हमने color निकाल लिया है और उसे भी एक तरफ रख देते हैं सारे पानी हमारे पास कठे हो गए हैं अब हम चलते हैं इनने बनाना शुरू करते हैं अब मेरे पास चाहिए क्या ये देख लेते हैं मैंने ये तीन color बना लिये हैं और मैंने एक बार एक कटोरे में लिये चीनी चीनी हमारे घर में हमेशा होती है और थोड़ा सा रख दिया है मैंने नीबु का रस अब हमें जितना जितना बनाना है उससे साब से आप चीनी डालें यहाँ पर मैंने आधा कप डाल दिया है यह मरून कलर एक पैन में जिसमें मैंने तीन से चार चमश डाल दिये चीनी अब इन दोनों को हमें पकाना है एक बड़िया सी एक तार वाली चाशनी बनानी है मेडियम फ्लेम पर इसे पका लीजिए और इसकी तार को आप चेक कीजिए बस इस तरीके की तार आगई मतलब आपका ये कलर बन गया है ये बिलकुल जम न जाए तो इसके लिए आपको क्या करना है इसमें आदा चमज डालना है नीबू का रस जब हम गैस बंद कर देते हैं उससे क्या होगा ये जैल कलर जो है एक दम से बहुत जादा नहीं जमेगा थोड़ा गाड़ा जरूर होगा ठंडा होने के बाद लेकिन बहुत जादा नहीं जमेगा जम भी जाए तो टेंशन नहीं है जब आपको चाहिए वापस इसे थोड़ी दिर गरम पानी में रख सकते हो ये देखे कितना बड़िया रेड मरून कलर का गाढ़ा कलर ये तयार हो गया है जो मार्किट से हम बहुत सारे पैसे खर्च करके कलर को लेकर आते हैं अब लिया मैंने उसी पैन में साफ करके आधा कब पालक का पानी और उसी में ही तीन से चार बड़े चमच डाल दिया चीनी सारे कलर को एक जैसे तरीके से नहीं बनाना है इसलिए वीडियो को आखिर तक देखिए सारे टेप्स को आपको समझना होगा अब यहाँ पर पालक और चीनी बहुत अच्छे से पग गया है इसकी भी हम तार देखते हैं बहुत बड़िया तार बन गई है लेकिन अब हम इसमें नीबू नहीं डालेंगे पालक में अगर नीबू डालोगे तो इसका कलर काफी हद तक लाइट हो जाएगा तो भले इसको थोड़ा कम गाड़ा रखो लेकिन इसमें नीबू बिलकुल न डालो यह जैल कलर बनकर त्यार हो गया है अब चलते हैं इसी पैन को साफ करके इसमें आदा कप मैं डाल रही हूं परपिल कलर जो हमने पता गोबी से निकाला है इसमें भी हम चीनी डाल देते हैं चार टेबिल स्पून अगर सबजी का पानी थोड़ा जादा लगे तो आप चीनी की कॉंटिटी थोड़ी बढ़ा सकते हैं इसे भी पकाईए और एक तार का बना लीजे यह देखिए एक तार का बन गया है अब इसमें से मैं क्या कर रही ह अब आधी मातरा में मैंने इसे निकाल दिया है आधी मातरा में मैं डाल रही हूँ वन फोर्थ टीजपून बेकिंग सोडा जो कि हमारे किचिन में होती है अब आप कमाल देखेंगे यह परपिल कलर बैगनी कलर धीरे धीरे सोडा के साथ रियक्ट होके यह हो जाएगा डार ब्ल्यू कलर जो ब्ल्यू कलर हम कैसे बनाते तो इसी के साथ हम बना लेंगे यह देखें इसे मिलाते जाएए बड़िया सा ब्ल्यू कलर आपका हो जाएगा जैसे मीठा सोडा डालते हैं तो थोड़ा सा थिक हो जाता है वापिस से गैस पे रख दिया है मैंने इसे पकाने क के लिए थोड़ी दिर रखने के बाद आप देखेंगे यह बड़िया सा ब्ल्यू कलर आपका तयार हो गया है अब आप किसी में भी यह ब्ल्यू कलर अगर एड़ करेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी अब चलते हैं कि यलो कलर बनाने के लिए मैंने यहां पर मिला दिया है चीनी और पानी के अंदर यह बड़िया सा जब उबलेगी नहीं तो केसर अपना कलर बहुत बड़िया तरीके से छोड़ेगी अगर औरेंज कलर देना है तो इसी में अगर आप थोड़ा सा रेड कलर जो बीट रूट से बनाया उससे जोड़ देंगे तो वो भी बन जाएगा येलो चाहिए तो आपका केसर का अभी बिल्कुल तयार ही हो जाएगा इसे भी एक तार का हो जाए आप निकाल लीजे आप चाहें तो कुछ बूंदे निबू की डाल सकते हैं वैसे तो सारे कलर मैंने बना लिए वो अपने आप में बहुती फ्लेवर फु और ये हामफुल भी नहीं है घर के हैं बने हुए जब भी आपको जरुत परती छोटी मोटी कलर के लिए आप भटकते हो खुब सारे पैसे खर्च करते हो ऐसी प्रॉबलम आपके साथ ना आए तो घर में बने हुए कलर जब आप यूज करेंगे तो आपको भी बहुत अच जाए वापस से जब इसे थोड़े गरम पानी के अंदर रख देंगे बॉटिल को वापस से ये बढ़िया सा सौफ्ट हो जाएगा जमेगा ने अब मैं आपको थोड़ा थोड़ा क्रीम में कलर डाल के दिखा रही हूं कि इसका एक्चुल कलर कितना बढ़िया आता है ये द किसी कपकेक में यूज करना है किसी आपको आईसक्रीम में यूज करना है किसी केक्स में यूज करना है शर्वत में यूज करना है आप अराम से यूज कर सकते हो आजकल कई टाइप के मॉक्टिल्स बनते हैं उनमें भी ये सारे कलर यूज कर सकते हो यहाँ पर मैं आपको ब प्रिज्ज में रखेंगे तो इसकी लाइफ और जादा बढ़ जाएगी अगर आप बाहर रखेंगे तो एक दो हफते आप इसे यूज कर सकते हैं एक चीज बच्चों में यहाँ पर एक और भी दिखाऊंगी अगर आपको पता वो भी परपिल कलर की नहीं मिले टेंशन नहीं है आपके पास इस समय काला अंगूर आ रहा है उससे भी आपका परपिल कलर बहुत बढ़िया बन जाएगा और स्टॉबरी आ रही है स्टॉबरी